ये कार है Toyota Rumion. सबसे बढ़िया सी जो चीज़ है आज जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये है CNG वेरिएंट rumion का, और ये कार बहुत सस्ती है। अब ये है ड्राइवर्स व्यू, और ड्राइवर्स व्यू कुछ इस टाइप का है कि भाई जो स्टीयरिंग पे फर्स्ट आप हैंड रखेंगे वो आपका ब्लैंक होगा, क्योंकि ये वही वाली बात है, वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट बनाना है। यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल्स मिल जाते हैं, नेक्स्ट फॉरवर्ड मिल जाते हैं, मीडिया कंट्रोल्स, म्यूट का बटन है यहाँ पे। यहाँ पे आप देखोगे तो आप अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हो ब्लूटूथ से, ये ब्लूटूथ पेयरिंग बटन है, और इसको अगर देखा जाए तो यहाँ पे आप फ़ोन पिक एंड डाउन कर सकते हो। ये चीज़ मुझे बढ़िया लगी, जिससे कि आप फ्यूल कर स-, वो चेंज कर सकते हो, स्विच कर सकते हो। और अगर इसकी की देखूँ तो की वैसी है मारुति वाली, लेकिन यहाँ पे Toyota का लोगो मिलेगा। अब अगर इसको एक बार स्टार्ट किया जाए तो स्टार्ट करने में जो 1.5 लीटर इंजन है वो कितना साउंड करता है अंदर से, देखते हैं ज़रा। ये, ये है इसका कैबिन के अंदर जो स्टार्टिंग साउंड आता है, दैट्स इट. उसके बाद बाहर से कोई इसके अंदर ऐसा साउंड नहीं है। और अगर यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो कुछ ऐसी सी लगेगी कार इस वाले व्यू से, काफ़ी बड़ी लंबी सी लगती है। पीछे तक अगर देखोगे तो 7 सीटर वाला फील है इसके अंदर। लेकिन हाँ, 26 प्लस किलोमीटर की माइलेज मिल जाएगी CNG पे यार, ये तो आउटस्टैंडिंग चीज़ है ना। चलो कंटिन्यू करते हैं इसकी एम आई डी स्क्रीन से। तो ये इसकी एम आई डी स्क्रीन है जिसके अंदर आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही है। इनफैक्ट कि इसमें ये यहाँ पे CNG वगैरह का दिखा भी रहा है कि आप कहाँ पे हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे ये जो CNG का आप देख रहे हैं ना, ये चीज़ ये चेंज हो जाएगी। अभी जैसे मैं ये वाला बटन अगर दबाता हूँ यहाँ से, तो ये CNG से पेट्रोल पे आ गया, पेट्रोल से डायरेक्ट CNG पे आ गया। तो आप फ्यूल को भी स्विच कर सकते हो। यहाँ पे ये इंफोटेनमेंट सिस्टम, एसी फैन, ये वाला बटन फंक्शनल नहीं है, ये वाली लाइट्स भी कोई फंक्शनल नहीं है। बट हाँ, ये जो चीज़ है ये एक स्लाइडर दे रखा है, अगर आपको एग्जॉस्ट चलाना है तो ये एग्जॉस्ट हो गया। अगर आपको नॉर्मल मतलब, अ, ऐसे ही रोटेशन पे रखना है, इसी रोटेशन हो गई है। ये आ गई फ़ैन स्पीड, ये फ़ैन स्पीड आ गई, ये आ गया आपका कि कहाँ से आपको एयर चाहिए। बाकी टेम्परेचर कंट्रोल आ गया, नीचे यूएसबी एंड ऑक्स के कनेक्शंस आ गए हैं इस तरफ। इस तरफ अगर देख रहे हो तो ये 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट इस तरफ मिल जाएगा। यहाँ पे छोटा सा एक स्पेस है जो कि अच्छे से इन्होंने यूटिलाइज कर लिया है, जिसके अंदर की ज़्यादा कुछ चीज़ नहीं है। लेकिन हाँ, मेरे को जो बेस्ट चीज़ लगी वो ये है कि आप अपने कैन, बॉटल्स, वाटर बॉटल यहाँ से कूल कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर एसी की जो, अ, विंड है, जो कूल ब्रीज है, वो यहाँ पे आ रही है। वाह वाह, मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। तो कोई भी चीज़ रखी होगी तो वो ठंडी रहेगी, मतलब बहुत ज़्यादा चिल्ड नहीं करेगा, ठंडा रहेगा। मैनुअल ट्रांसमिशन है, और अगर इस मैनुअल ट्रांसमिशन को मैं नॉर्मल वाला ही मैनुअल ट्रांसमिशन है, ऐसा कुछ है नहीं कि कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी हो। बट अगर थोड़ी सी और पीछे चले आते हैं, यहाँ पे हैंड ब्रेक आ गई, यहाँ पे वही 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट। कार कितनी बड़ी है यार, और ये जो कलर है फिरोजी वाला, ये मुझे पर्सनली पसंद सा आ रहा है। और ये जो कार है ये फैमिली कार है। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि फैमिली कहाँ पे बैठेगी। अगर इसको अनलॉक किया जाए तो कुछ इस टाइप से यस तीन लोग तो पीछे आ सकते हैं इजीली ये आगे पीछे भी हो सकती है सीट खैर ये सारी चीज़ें हम बता चुके हैं। वहाँ पे अगर देखो तो ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट है। पीछे का जो इन्वायरमेंट है, जो सीट्स हैं, ये कंफर्टेबल सी सॉफ्ट वाली सीट्स हैं इसके अंदर। ये एडजस्ट भी हो सकता है रिक्लाइन भी हो सकता है, ऐसे करके यहाँ से पीछे भी घुस सकते हैं लोग। और पीछे दिखाओगे तो दो बच्चे इजीली आराम से इसमें बैठ सकते हैं। लेकिन आज का पॉइंट ये नहीं है। आज का पॉइंट ये है कि ये 26 प्लस किलोमीटर्स की माइलेज दे देती है सीएनजी पे और 20 प्लस किलोमीटर की माइलेज देती है ये पेट्रोल पे। ये अगर मैं इसका दिखाऊँ ना सीएनजी टैंक जो कि आजकल लोगों की जान है, क्योंकि भाई पेट्रोल बहुत हो चुका है महँगा। अब ये सीएनजी वगैरह ये चीज़ें चलेंगी क्योंकि 26 किलोमीटर का माइलेज निकालना इस इंजन से, जो कि 1.5 लीटर इंजन है और प्रोड्यूस भी अच्छी खासी पावर कर देता है एक फैमिली के हिसाब से, उसके लिए ठीक है ना यार। यहाँ पे थोड़ा सा बूट का जो एरिया है ये कॉम्प्रोमाइज़ होता है, बट इसको भी थोड़ा सा इन्होंने थोड़ा सोफिस्टिकेटेडली या फिर थोड़ा सा स्मार्टली डिज़ाइन कर दिया है। ये देखो, ये है इसका सिलेंडर, यहाँ पे इसका सिलेंडर है और ये जो चीज़ है बस ये फिक्स्ड है, आपको इतना ही पोर्शन मिलेगा बूट में। अगर पीछे दो लोग बैठे हुए हैं तो ज़्यादा पोर्शन नहीं है लगेज वगैरह रखने के लिए, बट छोटे मोटे bags, loose bags, cold drink की बॉटल, बच्चों के लिए कुछ टॉय वॉय, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आ सकती हैं। ये जो सिलेंडर है इसकी जो कैपेसिटी है वो ऑलमोस्ट टेन लीटर्स के आसपास की है। अब मान लो कि अगर एक लीटर में ये ट्वेंटी सिक्स किलोमीटर चल रही है या उससे भी प्लस चलाने का तरीका या उससे माइनस, तो यार क्या बात है ना इस कार की। ये है इसका ये वाला व्यू। अच्छा वैसे एक मैं बात बताता हूँ कि यार ये जो गाड़ियाँ हैं ये मारुति और टोयोटा मिल के बना रहे हैं, लेकिन ना ये देखो पता नहीं क्यों थोड़ा बहुत फ़र्क है इनकी, मतलब या तो पेंट के अंदर फ़र्क है या फिर जो कोटिंग कर रहे हैं उसके अंदर फ़र्क है। ये देखिए ये एक्सेस मिल गया, यहाँ से बंदा अंदर जाके बैठ सकता है। अगर फैमिली के अंदर पांच लोग हैं, उसमें दो बच्चे हैं, तो बच्चे तो यहीं आ गए, ठीक है ना, दो बच्चे यहाँ आ गए, पांच लोग में से तीन लोग बचे, एक बंदा पीछे आराम से लेट के हुआ जाएगा, एक दो बंदे आगे होंगे या फिर एक बंदा आगे होगा जो कि चला रहा होगा। और अगर फैमिली के अंदर छह लोग हैं तब भी पांच तो आगे कवर हो गए, छह यहाँ पे आ गए, तब भी एक बूट बचा, मतलब एक सीट बची हुई है। लेकिन अगर सात लोग हैं फैमिली के अंदर, आपके पेरेंट्स भी हैं, बच्चे भी हैं, अब बच्चों को पीछे बैठ के लाइट तो नहीं मिलने वाली, लाइट तो सिर्फ यही है और ये लाइट भी हेलोजन है। लेकिन एक बात बताता हूँ, बच्चों के लिए ड्रिंक एंजॉय करने के लिए यहाँ पे कप होल्डर्स वगैरह दे रखे हैं, एक इधर है और एक इस तरफ है यहाँ पे। इनफैक्ट यहाँ पे एक 12 वोल्ट का सॉकेट भी लगवा सकते हो आप, यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग के लिए भी लगवा सकते हो, चाहो तो आफ्टर मार्केट, ठीक है।
अब बच्चे पीछे बैठे हैं, उनकी कूलिंग के लिए ना तो यहाँ पे ये चार डक्ट दे रखे हैं। दो आप बीच वाली सीट्स के लिए एडजस्ट कर सकते हो और दो आप ऐसे करके पीछे कर दोगे तो पीछे तक एयर आ रही है, नो डाउट। अभी देखो लेवल वन है फैन का, अब मैं इसका लेवल बढ़ाता हूँ टू और थ्री, तो अब प्रॉपर जो पीछे वाले जो बच्चे हैं उनके ऊपर प्रॉपर एयर आ रही है यहाँ तक, मेरे ऊपर तो आ रही है फिलहाल के लिए। अब जी ये है मिडिल रो। मिडिल रो के अंदर मैं तो कहता हूँ दो लोग कंफर्टेबली बैठ सकते हैं, अगर आप चाहो तो तीन लोग भी कंफर्टेबली बिठा सकते हो। देखो मैंने यहाँ पे मैं बैठा तो यहाँ पे मेरे लिए दो वेंट्स हैं एसी के, एक मेरे पास आ रही है, एक यहाँ पे दूसरा जो बंदा बैठा होगा उसके लिए। बीच में यहाँ पे कोई ज़्यादा खास स्पेस नहीं है, सीएनजी वेरिएंट की बेसिकली ये बातचीत हो रही है। और अगर देखा जाए तो फैब्रिक कुछ इस टाइप का है, सॉफ्ट है हर जगह से, ये बहुत सॉफ्ट है, देखो सॉफ्ट है चीज़ नो डाउट। यहाँ पे आर्मरेस्ट मिलता है विदाउट कप होल्डर। क्यों यार दस लाख पैंतालीस हजार रुपए के अंदर इतनी बड़ी कार जिसके अंदर सीएनजी है, पेट्रोल का इंजन है, और क्या चाहिए भाई। अब ये है जी इसकी नेविगेटर सीट, तो ये देखिए को पैसेंजर नेविगेटर सीट कुछ इस टाइप की लगती है भाई। सबसे बढ़िया सी जो चीज़ है इसके अंदर, फोर डोर्स में पावर विंडोज़ हैं, तो पावर विंडोज़ मतलब वो वाला सीन नहीं दिया इन्होंने कि अगर कम पैसों की कार बनाई 7 सीटर बना दी तो ऐसा नहीं है कि वो ऐसे ऐसे करके घुमाओ, ये चीज़ बढ़िया है। यहाँ पे फिनिशिंग जो है सटन सी फिनिशिंग है, सब कुछ प्लास्टिक है और हार्ड है सब कुछ। इसमें एयरबैग्स मिल जाते हैं आपको दो फ्रंट के अंदर। ये बेस वेरिएंट है सीएनजी का, मतलब सीएनजी के अंदर यही वेरिएंट है, ये बेसिक वेरिएंट बनाते हैं सीएनजी को, क्योंकि जो बंदा सीएनजी अफोर्ड करेगा, मतलब पेट्रोल अफोर्ड नहीं कर रहा है वो, तो ऑब्वियस है कि उसको हर एक चीज़ वैल्यू फॉर मनी चाहिए। तो यहाँ पे ये छोटा सा एक ग्लव बॉक्स मिल जाएगा जिसके अंदर ज़्यादा कुछ स्पेस है नहीं, लेकिन अगर आप सीएनजी वेरिएंट लेते हैं तो ये वाला जो पोर्शन है आपको, जो को पैसेंजर वाला है, वो कुछ ऐसा सा दिखता है। ये यहाँ से कुछ इस टाइप का दिखेगा। जो स्टीरियो है वो नॉर्मल सा ही है, छोटा सा स्टीरियो है। देखो इसके अंदर कोई स्क्रीन वाला स्टीरियो नहीं है, इस, इस टाइप का इसके अंदर स्टीरियो है। जो पहले आते थे ना सिंगल डिन वाले, वही बड़ा सा करके लगा रखा है, क्योंकि ये अगेन एक बेस वेरिएंट है। लेकिन सबसे अच्छी मुझे क्या चीज़ लग रही है कि जिन लोगों को माइलेज की प्रॉब्लम है या फिर जिन लोगों को कुछ, वो एक बार इस कार को देखो, आती मारुति के अंदर भी है, लेकिन टोयोटा का कुछ सीन थोड़ा सा अलग लग रहा है। अब यहाँ पे आके सबसे पहले देखें तो ये जो इसकी शार्पनेस है ना, ये बढ़िया सी लगती है मेरे को। लाइट्स वगैरह के अंदर भी देख लो, ये जो है बेस वेरिएंट या फिर ऐसा वेरिएंट जो कि बहुत ज़्यादा चीप है, अफोर्डेबल है, लेकिन इसके अंदर एक यूएसबी बताऊं हेडलाइट में, ये प्रोजेक्टर दे दी आपको लगा के। अब आपको आफ्टर मार्केट जाने की जरूरत नहीं है, इन प्रोजेक्ट के अंदर है तो हेलोजन बल्ब ही, लेकिन वो आप उसको कन्वर्ट कर सकते हो। एच फोर बल्ब्स होते हैं, नॉर्मल एलईडी से आती हैं अठारह सौ दो हज़ार रुपये की, वो नॉर्मल एलईडी आप ये एच फोर कनेक्टर के साथ में इसके अंदर अपग्रेड कर सकते हो। एलईडी लाइट्स बन जाएंगी वाइट कलर की, और क्या चाहिए बंदे को। ये ग्रिल भी वैसी है rumion, आगे से कुछ ऐसे फेशियल चेंजेस है नहीं, लेकिन यहाँ पे आपको प्रोविजन मिल रहा है फॉग लैंप्स लगाने का। मेन स्पीड में भगाने से या गियर रेशियो दिखाने से पहले मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि यार ये जो फैमिली कार्स होती है ना, इनकी सस्पेंशन प्रॉपर होनी चाहिए। तो वहाँ पे अगर देख पा रहे हो तो बड़े बड़े ये पोर्ट होल्स हैं, गड्ढे हैं बड़े बड़े। बाई चांस अगर आप इनके अंदर जाते हो और निकालते हो कार को तो किस टाइप की सस्पेंशन मिलेगी। तो अगर देखा जाए 7 Seater car है, तो जब बंदे इसके अंदर बैठे होंगे 7 लोग बच्चे मिला के, तो इसके अंदर वेट इंक्रीज होगा। तो जब वेट इंक्रीज होगा तो उस हिसाब से सस्पेंशन काम करेगी। अभी हम इसके अंदर सिर्फ 3 लोग बैठे हुए हैं तो हमारा वेट उनके हिसाब से नहीं है, लेकिन 3 लोगों के हिसाब से अगर मैं सस्पेंशन देखूं तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, मिड से सॉफ्टर की तरफ ज़्यादा जा रही है, तो मतलब ठीक है। लेकिन अगर आप हार्ड प्रेस करेंगे पेडल को तो फिर आपको घंटे पता चलेंगे, लेकिन अगर सॉफ्ट प्रेस करते हैं और ब्रेक मार के लेके जाते हैं तो ठीक है। देखो मैं अभी इंटरनल रोड पे हूँ, ठीक है, सीएनजी पे चल रही है कार, लेकिन थ्रॉटल देते के साथ ही चलो ठीक है। अब ये थोड़ा सा स्लोप आ गया ना, ऐसा थोड़ा सा ये ये वाला पोर्शन आ गया जहाँ पे चढ़ाई है, तो यहाँ पे भी अगर मैं चला रहा हूँ और देखो बिल्कुल मेरे निकलते साथ एक गड्ढा आया। सस्पेंशन में कोई खटखट खटखट का साउंड तो नहीं लग रहा मुझे, बट हाँ ये कि सॉफ्टर साइड है लेकिन हार्डर साइड भी है, हल्की सी मिड लेवल की सस्पेंशन इसके अंदर बना रखी है। रोड पे अगर देखें तो कितनी बैड रोड पे इस वक्त मेरा एक्सपीरियंस चल रहा है, तो यहाँ पे जितनी गाड़ी दिख रही है आपको दिख ही रहा होगा। तो इस टाइप की कुछ इसकी सस्पेंशन है। बाकी जो हैंडलिंग लग रही है मेरे को, गड्ढों में भी स्टीयरिंग इधर उधर मूव नहीं हो रहा है, ठीक ठाक सा ही है, लाइट स्टीयरिंग है, बहुत ज़्यादा लाइट नहीं है क्योंकि ये मेरे को लग रहा है कि हाइड्रोलिक स्टीयरिंग है ये। और ये हाइड्रोलिक स्टीयरिंग्स जो होते हैं ना, ये थोड़े बहुत आपको हल्के से टाइट लगते हैं। इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग जो होता है वो बिल्कुल लाइट होता है। सीएनजी गाड़ियों में कहते हैं कि ये ना थोड़ी दब के चलती हैं या फिर इनमें थोड़ा सा टॉर्क की कमी होती है, थ्रॉटल ज़्यादा देना पड़ता है। देखते हैं अभी मैं यहाँ पे हूँ, मैनुअल कार है, 1.5 लीटर इंजन है और इसका जो टॉर्क है वो है 121.5। सीएनजी पे लोग कहते हैं कि कार दब के चलती है, थ्रॉटल रिस्पॉन्स थोड़ा कम करता है, तो चलो देखते हैं कैसा है। फर्स्ट गियर लगाई मैंने सीएनजी की कार में और फर्स्ट गियर का एक बार रेशियो देखूंगा फुल थ्रॉटल के साथ। इतनी देर में ये 40 पे सेकंड गियर लगाने की ज़रूरत पड़ी है मुझे। मतलब अगर आप फैमिली के साथ हो तो इतनी स्पीड पे कभी नहीं भगाओगे, बच्चों के, लेडीज़ के या फिर कोई बुजुर्ग बैठे हैं। बाकी ठीक है, पेपी सा इंजन है, एक बार टेस्ट राइड आपको जरूर लेनी चाहिए। और अगर फैमिली को घुमाना है, कम पैसों के अंदर कार चाहिए, तो ये एक ऐसा सा ऑप्शन है जो कि काफ़ी आई कैची भी लग रहा है, टर्निंग रेडियस भी ठीक है। अभी देखते हैं इसकी हैंडलिंग कैसी है, तो बॉडी के अंदर रोल कितना है एक फैमिली कार के हिसाब से। ओके, मैं जिस वक्त जहाँ पे चला रहा हूँ इस वक्त, यहाँ पे हल्के हल्के से टर्न्स हैं, लेकिन बॉडी रोल कुछ खास नहीं है, हल्का सा बॉडी रोल है, वो एक फैमिली कार के अंदर होता है नो डाउट। लेकिन अगर हैंडलिंग देखी जाए तो परफेक्ट हैंडलिंग है, हाइड्रोलिक स्टीयरिंग है, बहुत बढ़िया से काम कर रहा है। और हॉर्न जो है इसका कुछ ऐसा सा है जो अंदर तो सुनाई कम ही दे रहा है, बाहर ज़्यादा तेज़ हॉर्न नहीं, लेकिन अंदर भी हल्की सी इसकी आवाज़ आ रही है। एसी बहुत तेज़ गर्मी हो रही है इस वक्त, जो इसका एसी है वो अच्छे से काम कर रहा है, लेकिन हाँ थोड़ा थोड़ा सा टाइम आएगा जब ज़्यादा लोग इसके अंदर बैठ जाएंगे, क्योंकि बॉडी हीट तो होती है। तो गाइज़ ये एक छोटी सी बस एक टेस्ट राइड थी इस rumion की, जो कि Toyota की है, और 36 Toyota फरीदाबाद का मैं आपको एक नंबर बता रहा हूँ, वो इस नंबर पे आप कॉल करो, पूछो कि भाई कितने की दे दोगे, और ये लोग एक्सचेंज भी कर लेते हैं, पुरानी गाड़ियाँ लेते हैं, नई गाड़ियाँ दे देते हैं, ऐसा भी है। एक बारी फ़ोन करके लोगों को परेशान करो ना, पूछो कि कितने की कार है और कितने की मिलेगी और कब मिलेगी। मेरा काम था आपको एक वीडियो बना के दिखाना, आप बताओ आपको ये वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।